जब आप investor के पास जाते हो तो आपको एक project report दो लेके जाना ही है कंबल सरी और उसके अंदर आपको सारे inputs बताने की product क्या है क्या demand है क्या market है आगे क्या हो सकता है इसके बाद उनका question यह हमेशा रहेगा भाया आप क्या invest कर रहे हो आपका इसमें interest क्या है तो उसके अंतर में को justify करना मुश्कील हो रहा था कि मैं investment नहीं करना हूँ by money I was not investing anything in finance part I was investing my time and time has the biggest value आसे क्यूंकि आज अगर मैं किसी को बनू कि मैं आपको लाग रुपर देता हूं आप घर के नदर बैट जाओ पुरा time वो तो नहीं बैटेगा हो because he has a world to know na you will not sit at home so if you are giving time to somebody किसी को आप ताइम देने कोई चीज के लिए तो उसका भी value होता है और उस चीज को मैंने वहाँ बता है कि मैं अपना time दे रहा हूं यहां पर इस project के लिए मैं अपना career इसके नदर पूरा डाल के रखा है मैं इसको पूरा 100% dedication के साथ करने वाला हूं I will be leaving my job and doing this as full time